हेलो एवरीवन, क्या है हालचाल आप सभी के और कैसे हैं आप सभी? क्या हालचाल, क्या हालचाल है ना भैया? क्या कुछ देर के लिए हो जाता है, थोड़ा सा समझ में नहीं आता। चलिए welcome my दोस्त, welcome my friend, welcome welcome. तो कैसे हैं आप सभी, कैसे हैं आप सभी, जरा मुझे बताएं सर, कैसे हैं आप सभी और <clears throat> क्या है हालचाल आप सभी के? और मैं विवेक सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ। Good evening, good evening, hi sir, hi sir, hello sir, कैसे हैं आप सभी? फर्स्ट ऑफ ऑल बताएं कैसे हैं आप सभी? चलिए स्वागत है सभी का, है ना। हम्म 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 सभी जुड़ जाओ। आप सभी को सर क्या मैं एक मिनट का टाइम देता हूँ, एक मिनट में सर क्या पाँच दो पे हम शुरू हो जाएंगे क्लास को। बस एक मिनट में आप सभी जुड़ जाए और फिर सर क्या क्लास को शुरू किया जाए, है ना। बढ़िया, चलिए बहुत शानदार, very good, very good and pleasant evening sir ji, good evening, good evening, good evening. चलिए so let's start today class. आज की क्लास शुरू करते हैं और सर क्या श्री गणेश करते हुए आज क्लास को शुरू करते हैं और बात करते हैं सर क्या, तो आ जाओ कुछ बातें करते हैं। और बातें क्या हैं सर, देखो बातें हैं, बातें बहुत सारी हैं। और सर सबसे पहले सर क्या विंटर सेल के बारे में जान लो। भाई ठंड आ गई, रजाई में बैठ के पढ़ने का अलग ही मजा है। तो बिहार सिविल कोर्ट के लिए सर हमारे पास एक कंप्लीट बैच है जो कि आपको दो सौ उनहत्तर रुपये का है, जहाँ पे आपको मेरी साइंस स्पेशल भी मिल जाएगी। वहीं पर आप bihar ssc cgl दरोगा सिविल कोर्ट इन सबकी तैयारी एक साथ करना चाहते हो तो ये बैच भी आपको चार सौ उनचास रुपये की मिल रही है, जहाँ पे आप टेक्स्ट बुक पा सर क्या बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पा सकते हो। और सर देखो पहला क्वेश्चन, देखो दोस्त पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने निकल के आता है। और पहले क्वेश्चन में सर क्या, तो आइए सर बात करते हैं। देखो सर पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित कथनों में से पर विचार कीजिए, consider the following statement. Sir देखो पहला सवाल आता है सर, अच्छा सवाल है और कह रहा है sir consider the following statement. Dengue मच्छरों द्वारा संचालित प्रोटोजोआ रोग है। प्रत्येक नेत्र गुहा पीड़ा डेंगू का लक्षण नहीं है। त्वचा पित्तिका नाक से रक्तस्राव डेंगू के कुछ लक्षण हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन बिल्कुल सही है? Which of the following sir क्या, which of the following is the which of the following statement sir क्या याद रखोगे is correct. बताइए सर कि सर क्या डेंगू मच्छरों द्वारा संचालित प्रोटोजोआ रोग है, इसमें से कौन सा कथन सही है? चलिए प्रत्येक नेत्र गुहा पीड़ा डेंगू का लक्षण नहीं है, ठीक है, बढ़िया। त्वचा पित्तिका नाक से स्राव डेंगू के कुछ लक्षण हैं।
मतलब यहाँ पे देखो सर देखने में लग रहा है सर को जो पहला स्टेटमेंट है वो तो पहले गलत है। सर को जो पहला स्टेटमेंट है सर क्या ये बिल्कुल बिल्कुल गलत है, क्योंकि डेंगू किससे होता है? डेंगू सर मच्छर से तो होता है, लेकिन प्रोटोजोआ नहीं करता है इसको। इसको कौन करता है दोस्त? तो इसको करता है आपका वायरस। कौन करता है? वायरस। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। प्रत्येक नेत्र गुहा पीड़ा, the eye cavity pain is a symptom of dengue. Sir याद रखेंगे आई कैविटी पेन सर क्या है, ये भी डेंगू का सिम्टम नहीं है सर क्या, तो सिर्फ और सिर्फ आपका सर क्या तो याद रखोगे केवल तीन आपका स्टेटमेंट सही हो जाएगा। क्योंकि देखो होता क्या है कि डेंगू में क्या होता है सर, प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। प्लेटलेट्स की कमी होते ही सर आपको पता है कि अगर आपकी बॉडी के अंदर प्लेटलेट्स पचास हजार से कम हो गए तो याद रखोगे कि आपके नाक से सर क्या खून आने की प्रक्रिया होगी, तो त्वचा पत्रिका नाक से खून आना सर क्या कुछ लक्षण है। Only the statement three is the correct याद रखोगे, and the option B is the correct answer here याद रखोगे। शरीर के जोड़ों में गठिया रोग निम्नलिखित में से किसके जमाव के कारण होता है? तो दोस्त सर क्या कह रहे हैं सर को जो गठिया रोग है वो किसके जमाव कारण होगा? सर बताइए सर कि जो गठिया रोग होता है यह किसके जमाव कारण? सर देखो जो गाउट, गाउट होता है आपको पता है कि सर क्या कि यह घुटने में होता है सर, और घुटने और ये जोड़ है जहां भी ज्वाइंट्स है वहां होगा, और किसका जमाव हो जाएगा जिस सर क्या गठिया रोग देखा जाएगा? बताओ दोस्त, बढ़िया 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 बढ़िया। तो याद रखो गठिया रोग सर क्या, तो आपकी बॉडी के अंदर यूरिक अम्ल के जमाव से सर याद रखोगे एक एसिड होता है जिसका नाम होता है यूरिक एसिड, तो यूरिक एसिड के जमाव से याद रखोगे क्या होता है सर, तो गठिया अम्ल हो, गठिया रोग हो जाता है, याद रखिएगा। बिल्कुल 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 शानदार है, शानदार है। मलेरिया के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? Which of the following is not true regarding malaria? Malaria के बारे में कौन सा स्टेटमेंट जो सही नहीं है? या परोपजीवी कीट द्वारा पैदा की जाने वाली बीमारी है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। यह मच्छरों द्वारा फैलाई जाती है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। यह दलदली क्षेत्रों में होती है, बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। इसके इलाज में क्लोरोक्विन दवा का प्रयोग होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। मलेरिया का पुराना इलाज कुनैन दवा थी और कुनैन को अपडेट किया गया द क्लोरोक्विन में, तो याद रखोगे the option number third is the wrong here, C इसका आंसर हो जाएगा, याद रखोगे। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कहता है कि जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता कि उसे भोजन करना कब रोक देना चाहिए। सर क्या कोई व्यक्ति है और वो खाना खा रहा है, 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 तो बताइए सर कि वह किस रोग से पीड़ित है? मधुमेह से सर, क्या एनोरेक्सिया नर्वोसा से, बुलामिया से, या सर बुलीमिया से, या फिर सर क्या, या अति अम्लता से? ऐसा कौन सा ऐसा बताइए सर इसमें से वह कौन सा ऐसा रोग है जिसमें याद रखोगे जिसमें व्यक्ति यही नहीं समझ पाता कि उसे खाना खाना कब बंद करना है। तो याद रखो एक रोग होता है सर, याद रखो the anorexia nervosa. The anorexia nervosa याद रखोगे इस रोग में व्यक्ति यही नहीं समझ पाता कि उसे खाना खाना कब रोक देना चाहिए, और वहीं पे जो बुलीमिया रोग है इसमें व्यक्ति ये नहीं समझ पाता कि खाना कब खाना चाहिए। तो देखो ये दो क्वेश्चन, ये दो ऑप्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है।
बुलीमिया में इंसान यही नहीं समझ पाता कि उसे खाना कब खाना चाहिए। और सर देखो जो एनोरेक्सिया नर्वोसा में है उसमें व्यक्ति यही नहीं समझना चाहिए, समझ पाता कि उसे खाना खाना कब रोक देना चाहिए। मतलब सर वो क्या, वो खाता रहेगा, खाता रहेगा, खाता रहेगा। इस बात को आप सारे याद रखोगे, ठीक है। बढ़िया, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट देखो क्या कहता है, भारत में भारत में पैंसठ प्रतिशत रोगियों के निम्नलिखित में कौन सा परजीवी उत्तरदायी है? कि भारत में मलेरिया के पैंसठ परसेंट रोगियों के लिए कौन सा सर क्या परजीवी उत्तरदायी है? आपको पता है कि मलेरिया किससे होता है, तो मलेरिया आप याद रखोगे कि प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम नाम के परजीवी से होता है। प्लाज्मोडियम नाम का परजीवी जब मादा एनाफिलिस मच्छर पे रहता है तो उसके मच्छर के काटने से ये हो जाएगा, याद रखोगे। So the answer will be the P falciparum, the P falciparum, याद रखेंगे इस बात को सारे के सारे। नेक्स्ट आ जाओ, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका वहन, हीमोफीलिया क्या है दोस्तों? हीमोफीलिया एक अनुवांशिक बीमारी है जिसका वहन कौन करता है, जिसका क्या होता है सर, जिसका वहन कौन करेगा? बढ़िया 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 बढ़िया, याद रखो सर कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका वहन सर का क्या करता है सर, तो याद रखोगे स्त्रियां करती हैं और प्रकट भी स्त्रियों में होता है, गलत स्टेटमेंट है सर। स्त्रियां करती हैं जो प्रकट पुरुषों में होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। The option number B is the correct statement, याद रखोगे, क्योंकि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसमें याद रखोगे कि एक्स क्रोमोसोम इफेक्ट होगा, लेकिन महिला में दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं और यहाँ पे सर क्या तो डोमिनेट नहीं कर पाता, रिसेसिव नेचर का हो जाता है, जिस वजह से ये जब पुरुषों में जाता है तो पुरुषों में भाई क्या एक एक्स क्रोमोसोम है एक वाई है, तो ये एक्स जो इन्फेक्टेड है वो डोमिनेट कर जाएगा, तो पुरुषों में यह दिखाई देगा, जबकि इसके सर याद रखोगे वाहक कैरियर कौन होगा, तो महिलाएं होंगी, याद रखोगे। आरती मिश्रा बहुत ही बढ़िया, पूजा बढ़िया, शानदार शानदार है दोस्त, बहुत ही बढ़िया। निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक अव्यवस्था नहीं है? Which of the following is not a is not a is not a genetic disorder? इसमें से जेनेटिक डिसऑर्डर कौन सा नहीं होता है सर कि which of the following is not a genetic disorder? Sir को डाउन सिंड्रोम जेनेटिक डिसऑर्डर है, बिल्कुल सही बात है sir. Sir haemophilia genetic disorder है, बिल्कुल सही बात है सर। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, ये तीन ऐसे रोग हैं जो जेनेटिक डिसऑर्डर हैं, लेकिन डेंटाइन सेल एनीमिया यह क्या है सर? तो यह एक प्रकार का सर क्या तो रक्त व्यतिक्रम से, रक्त से होने वाला रोग है, या ब्लड के सर क्या दिक्कत से होने वाला रोग है जिसे कहते हैं द डेंटाइन सेल एनीमिया। तो चौथा सर क्या बिल्कुल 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 सही हो जाएगा, याद रखोगे, है ना। ऑप्शन है डाउन सिंड्रोम, अरे वही क्लिप वही डॉट, वही क्लिप वही डॉट सबको पढ़ाया हुआ है, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? अल्जाइमर रोग में सर कौन सा, अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? आपको पता होगा एज ऑल you know कि अल्जाइमर रोग में क्या होता है, तो मनुष्य अपनी याददाश्त खोने लगता है, मनुष्य को कोई बात सरकार देर तक याद नहीं रहती, और अगर आपको कुछ चीज याद नहीं रह रही है, आप बहुत जल्दी चीजों को भूलने लग रहे हो, तो वह किसमें होगा सर? तो वह ब्रेन में होगा, मस्तिष्क में अल्जाइमर रोग होता है, याद रखोगे। जो अल्जाइमर रोग होगा ये कहाँ हो जाएगा दोस्त? तो यह ब्रेन में हो जाएगा, याद रखोगे। कि टिटनेस नामक रोग निम्न नाम से भी जाना जाता है, The disease called tetanus is also known by a name. Sir tetanus, tetanus को और किस नाम से जानते हैं? काली खांसी के नाम से जानते हैं, लॉकजॉ के नाम से जानते हैं, मैग्रीन के नाम से जानते हैं, या माइग्रेन के नाम से जानते हैं, या शिंगल्स के नाम से जानते हैं। बढ़िया सवाल है दोस्त, बढ़िया है, जरा मुझे बताओ। क्या शुभम कुमार, बस भैया एक ही बार कमेंट कर दो शुभम, क्या ही बात है। आ जाओ दोस्त, देखो क्या कहता है कि टिटनेस नामक रोग सर क्या किस नाम, निम्न नाम से भी जानते हैं। देखो जो टिटनेस है, टिटनेस को याद रखोगे हम लॉक जॉ के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? लॉक जॉ, जिसमें जबड़ा लॉक हो जाता है। और याद रखो जो टिटनेस रोग है ना सर, याद रखो किससे होता है, तो यह बैक्टीरिया से होता है। दोस्त याद रखोगे यह किससे होता है, तो यह जीवाणु से होने वाला रोग है, यह बैक्टीरिया से होने वाला एक रोग है। याद रखोगे इस बात को सारे के सारे, ठीक है। चलो नेक्स्ट आओ, देखो नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्या कहता है दोस्त, नेक्स्ट समझते हैं कि पोलियो के टीके की खोज किसने की। बताओ सर कि जो पोलियो का टीका है, कि पोलियो का टीका किसने खोजा? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोजा, जॉन सॉल्क ने खोजा, रॉबर्ट कोच ने खोजा या एडवर्ड जेनर ने खोजा? कि पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? तो याद रखो दोस्त, देखो जो पोलियो का टीका है यह अलेक्जेंडर नहीं, ये सर क्या, ये जॉन साल्क द्वारा खोजा गया। याद रखो सर क्या, जॉन साल्क द्वारा पोलियो का टीका, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने एंटीबायोटिक की खोज की। किसकी खोज की? एंटीबायोटिक, पेनिसिलिन नाम का एंटीबायोटिक था उसका खोज किया। एडवर्ड जेनर ने चेचक का टीका खोजा, रॉबर्ट कोच ने सर क्या, तो याद रखोगे सर क्या, तो हैजे के टीके की खोज की थी। So the answer will be option number B, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, क्षय रोग टीबी के परीक्षण हेतु कौन सा टेस्ट होता है? बताओ सर कि क्षय रोग, सर को जो क्षय रोग होता है जिसे आप ट्यूबरक्लोसिस के नाम से जानते हो, तो ट्यूबरक्लोसिस के लिए कौन सा टेस्ट होगा? Robert test, Widal test, Von का टेस्ट या मैटॉक्स का टेस्ट? जल्दी बताओ, फटाफट बताओ दोस्त। याद रखोगे कि देखो जो आपका टीबी है, टीबी में सर कौन सा होता है, तो टीबी में मैटॉक्स टेस्ट होता है। याद रखिएगा कि टीबी, टीबी किससे होता है सर, तो फिर से यह रोग जीवाणु से होने वाला रोग है, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। और कौन सा बैक्टीरिया, तो याद रखोगे सर क्या, कौन सा बैक्टीरिया होता है वो, तो बैक्टीरिया हो जाएगा सर क्या, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस हो जाएगा। विडाल टेस्ट किसके लिए होता है, तो याद रखोगे यह टाइफाइड के लिए होता है। याद रखोगे किसके लिए होता है सर, यह टाइफाइड के लिए होता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाओ, देखो नेक्स्ट क्या कहता है, एंथोफोबिया किसका डर है? बताइए sir, the anthophobia is the fear of, बताइए सर कि एंथोफोबिया किसका डर है, अधिकारी का, अग्नि का, पुष्पों का या कुत्तों का? बताइए सर कि एंथोफोबिया किसका डर है, निम्नलिखित में से किसका डर हो जाएगा सर क्या, एंथोफोबिया। सर देखो ऑप्शन से भी सर क्या ये सवाल बहुत आसान हो जाएगा। तो याद रखो, देखो जो एंथोफोबिया होता है किसका डर है सर, याद रखोगे जो एंथोफोबिया है यह क्या सर, यह पुष्पों का डर होता है, यह फ्लावर्स का डर होता है। याद रखो दोस्त, यह किसका डर होता है, यह फ्लावर्स का डर होता है। एक सेकंड दोस्त, एक सेकंड, शिट यार, चलिए नेक्स्ट आ जाएंगे। <clears throat> रिमोट कहाँ गया, ये रहा। सर को नेक्स्ट क्या कहते हैं सर, को नेक्स्ट क्वेश्चन पे सर क्या आ, क्या कहता है द मिनी माता। सर देखो सर क्या क्वेश्चन थोड़ा सा सर क्या टाइप हो गया है। सर देखो जो मिनी माता व्याधिक निम्न धातु की हानिकारक सर क्या निम्न धातु की सर क्या हानिकारक मात्रा का सर को जो मिनी माता है सर मिनी माता कैसे होता है, जरा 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 मुझे बताओ सर को जो रोग है मिनी माता, मिनी माता यह रोग सर क्या कैसे होता है, जरा मुझे बताइए सर कि देखो जो मिनी माता रोग है किससे होता है, या बोरॉन से हो जाएगा, आर्सेनिक से हो जाएगा, निकल से हो जाएगा या पारे से हो जाएगा। जरा मुझे बताइए सर कि आर्सेनिक, बोरॉन, निकल या पारा किससे सर क्या आपका जो मिनी माता रोग है वह किससे हो जाएगा, जरा मुझे बताइए क्या हो रहा है ये। चलिए देखो जो मिनी माता रोग है याद रखो सर क्या यह मरकरी यानी पारा से आपका मिनी माता होता है, जबकि याद रखोगे सर क्या आपका वहीं पे कैडमियम से इटाई इटाई याद रखोगे, कॉपर से विल्सन, ये सारे रोग देखने को मिलते हैं, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है, वह कौन सा अंग है जो मलेरिया से प्रभावित होता है, the organ that is affected by malaria, malaria से वह कौन सा ऐसा अंग है जो सर क्या जो प्रभावित होता है, याद रखोगे। Soni ji good evening, good evening, good evening. तो मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है, आपका हृदय है, आपकी किडनी है, आपके फेफड़े हैं या आपका प्लीहा है। तो मलेरिया, मलेरिया में सर कौन सा अंग प्रभावित होता है सर, मलेरिया में आपका प्लीहा प्रभावित होता है, याद रखोगे सर क्या प्लीहा प्रभावित होता है, इस बात को आप याद रखोगे, प्लीहा प्रभावित होता है किसमें, मलेरिया में। और मलेरिया सर किससे होता है तो आपको पता ही होगा, मलेरिया प्लाज्मोडियम से होता है, प्लाज्मोडियम नाम का परजीवी है जो मलेरिया करता है, याद रखोगे। हाइड्रोफोबिया किसके कारण होता है, what causes hydrophobia, hydrophobia किसके कारण होता है जरा मुझे बताओ सर कि हाइड्रोफोबिया किसके कारण होगा, जीवाणु, विषाणु, फफूंद या प्रोटोजोआ। बताओ सर हाइड्रोफोबिया किसके कारण होगा, जरा मुझे बताओ सर। देखो हाइड्रोफोबिया कोई और रोग नहीं है, ये क्या है सर, ये रैबीज है, रैबीज। ये क्या है सर, ये रैबीज है, रैबीज। और रैबीज किससे होता है सर आपको पता ही होगा। तो रैबीज किससे होता है, तो यह होता है रैबिडो, यह रैबिडो वायरस से होता है या रैबीज वायरस से सर क्या होता है यह रोग, तो यह विषाणुओं से होने वाला रोग है। और रैबीज का टीका लुई पाश्चर ने खोजा था। किसने खोजा था दोस्तों रैबीज का टीका? लुई पाश्चर नाम के साहब द्वारा खोजा गया था। सर हीमोफीलिया, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जो उत्पन्न करता है। सर हीमोफीलिया क्या है सर, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक बीमारी है जो क्या उत्पन्न करेगा, हीमोग्लोबिन स्तर में कमी, रुमेटी हृदय रोग, डब्ल्यूबीसी में कमी या रक्त का स्कंदन ना होना। हीमोफीलिया क्या है सर, एक अनुवांशिक बीमारी है। Haemophilia is a genetic disorder that cause decrease in haemoglobin level. बताओ सर, सर सिंपल सिंपल सी बात है, हीमोफीलिया में क्या होता है सर, तो रक्त का स्कंदन नहीं होता है, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है, विटामिन के की कमी हो जाएगी, प्लेटलेट्स नहीं बनेंगी, ये सारी दिक्कतें होती हैं, याद रखोगे। और हीमोफीलिया को शाही बीमारी भी कहते हैं। इसे किस नाम से जानते हैं दोस्तों? इसे शाही बीमारी के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये सबसे पहले सर क्या, तो याद रखोगे क्वीन विक्टोरिया के अंदर देखा गया था, याद रखोगे। सर इटाई इटाई रोग किसके दीर्घकालीन विषाक्तता से होता है? इटाई इटाई रोग किसके विषाक्तता से या किसके लंबे समय तक के सर क्या पॉइजनिंग से हो जाएगा? सर क्या देखो जो इटाई इटाई रोग होता है, इटाई इटाई रोग सर किससे होता है? तो सर देखो सिंपल सिंपल है, कुछ चार पांच रोग है, याद रख लेना। सर एक होता है सर कॉपर, कॉपर से क्या होता है सर? कॉपर से होता है विल्सन। इनको लिख लेना कहीं कि कॉपर से विल्सन। कैडमियम से क्या होगा सर? तो कैडमियम से, कैडमियम से क्या हो जाएगा सर? तो कैडमियम से इटाई इटाई, कैडमियम से सर क्या, तो इटाई इटाई। सर याद रखोगे पारा, पारा से क्या होगा सर? तो पारा से होता है मिनी माता। पारा से क्या होता है सर? तो पारा से होता है मिनी माता। एक और रोग लिखोगे सर क्या, नाइट्रेट। नाइट्रेट से क्या होता है सर? तो नाइट्रेट से याद रखोगे आपका होता है ब्लू बेबी सिंड्रोम। कौन सा सर? तो ब्लू बेबी सिंड्रोम नाम का रोग होता है सर किसमें? तो याद रखोगे सर किसमें? तो नाइट्रेट से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इटाई इटाई। कैडमियम से हो जाएगा, याद रखोगे कैडमियम से होने वाला रोग है इटाई इटाई। और लोहे से फ्लोरोसिस नामक रोग होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कहता है, ये क्या हो गया, र र र क्या ही हो गया ये। चलो प्लाज्मोडियम परजीवी की वाहक है, बताओ सर प्लाज्मोडियम परजीवी की वाहक, वाहक है कौन सर? जो प्लाज्मोडियम परजीवी होता है इसका कैरियर कौन होता है बताइए सर। हाँ लगता है ये आर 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 का फैन है मेरा टाइपिस्ट है ना, तो उसने टाइप कर दिया है ना, या वो तानाजी का कि रा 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 वो वाला है। आ जाओ दोस्तों, वो क्या कहता है कि प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक कौन है सर? याद रखोगे जो प्लाज्मोडियम परजीवी है, प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक, तो याद रखोगे सर क्या, तो मच्छर है, मच्छर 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 क्या सर, तो कौन सा मच्छर, तो एनाफिलिस मच्छर, याद रखोगे एनाफिलिस मच्छर। कौन सा मच्छर दोस्तों याद रखोगे कि एनाफिलिस मच्छर जो है याद रखोगे वो किसका वाहक है, तो वह प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक हो जाएगा, याद रखोगे सर कौन, जो एनाफिलिस मच्छर हो जाएगा। ये देखो एक और अच्छा सवाल है सर, कैंसर किसे कहते हैं? कैंसर किसे कहते हैं? कई बार मैंने आपको बताया है कि कैंसर किसे कहते हैं। मैं थोड़ा सा साइड होता हूं कि आप सारे ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ पाओ कि सर कैंसर किसे कहते हैं। सर स्वस्थ सेलों का बन, बनना बंद होना जिससे क्रमशः मृत्यु हो जाती है, जहरीले रसायनों का शरीर में किसी भाग में एकत्र होना, अंतः मृत्यु हो जाना, कि सेलों का अनियंत्रित डिवीजन और इसके स्वस्थ सेलों का दम घुटना और अंतः मृत्यु हो जाना, या शरीर में घाव या ट्यूमर होने से दिमाग का कम कम काम बंद करना और अंतः मृत्यु हो जाना। नहीं सर कैसे होता है? बहुत ही बढ़िया, शानदार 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 शानदार। तो आंसर हो जाएगा sir option number C. Cancer क्या होता है? जब अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन होता है, जब भी अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन होगा।
जब भी अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन होगा, सर देखो इसको ऐसे आप देख सकते हो कि आप सर छह रोटी खा रहे हो, लेकिन अब आपको क्या कहें, आपको सर मैं जबरदस्ती बारह रोटी, पंद्रह रोटी, बीस रोटी खिलाऊं तो क्या पेट फट जाएगा? वैसे ही सर क्या एक सेल के साथ होता है। होता क्या सर, उसमें ट्यूमर होगा। ट्यूमर कैसे होगा? सेल का डिवीजन हुआ और रैपिडली डिवीजन होगा तो वो ट्यूमर कैंसर कर जाएगा और इंसान की मृत्यु हो जाएगी। याद रखोगे इस बात को सारे के सारे। नेक्स्ट आ जाओ, भारत में सर क्या 200 शिष्यों में से एक अतिसार से मर जाता है। मान लो सर कि भारत में सर क्या तो 200 बच्चों का जन्म हुआ जिसमें से एक किससे मर गया, एक मर गया अतिसार से, तो वो अतिसार रोग किससे होता है? बताइए सर, बताइए सर कि अतिसार रोग किससे होता है? जीवाणु से, रोटा वायरस से, कवक से या अमीबा से? भावनाओं में नहीं बहेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, धुआंधार। बताओ सर इसका आंसर क्या हो जाएगा कि सर क्या भारत में जन्मे प्रत्येक 200 शिशुओं में से एक अतिसार से मर रहा है, जिसका कारण क्या हो जाएगा? जिसका कारण हो जाएगा सर क्या अमीबा, द एंटा अमीबा जिंजिबेलिस, नहीं एंटा अमीबा हिस्टोलिटिका। याद रखोगे सर क्या तो उसका नाम होता है Entamoeba, Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica. ये क्या है सर? तो यह एक प्रकार का परजीवी है। ये क्या है दोस्त? तो यह एक प्रकार का परजीवी है, पैरासाइट है, जिससे सर क्या अतिसार यानी पेचिस नामक रोग होता है, पेचिस नामक रोग होता है, जिसे आप डिसेंट्री कहते हो, याद रखोगे, डायरिया कहते हो, आप याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, मलेरिया तथा डेंगू में निम्नलिखित में से क्या कॉमन नहीं है? What is not common in sir क्या मलेरिया एंड द डेंगू? बताइए सर। बहुत ही बढ़िया, गया सबका, अच्छा सबका गया। चलो, तो मैंने कहा भावनाओं में नहीं बहेंगे। मलेरिया और डेंगू निम्नलिखित में से क्या कॉमन नहीं है? बहुत ही शानदार, रोटा वायरस होगा सर। नहीं दोस्त, रोटा वायरस नहीं होगा, ईसा सेठ नहीं होगा, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन को सत्रहवीं अठारहवीं बार सर क्या करवा रहा हूं, मुझे पता है क्या होगा, ठीक है। आपने रोटा वायरस लगाया, इसका मतलब रोटा वायरस नहीं होगा, ठीक है। उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ सर क्या, तो मॉस्क्यूटो स्पेसिस याद रखोगे। मैंने पहले ही कहा था कि सर क्या रोटा वायरस एक सर क्या फॉरेन नाम देख के नहीं जाओगे सर, ये पेचिस है, अतिसार। इंडिया में अगर तुमने इतिहास पढ़ा होगा, इतिहास में महात्मा बुद्ध की मृत्यु, बिंदुसार की मृत्यु, बिंबिसार की मृत्यु, सर क्या इतिहास में कई सारे राजा हैं जो अतिसार से मरे हुए हैं, याद रखना, ठीक है। और तब रोटा वायरस नहीं था, ये भी याद रखिएगा। ये क्या है सर? यह एक परजीवी है और परजीवी सबसे प्राचीनतम जीवों में से एक होता है। कृपया मुझे समझने की कोशिश करो। That is the mosquito species. क्योंकि मलेरिया किससे होता है? तो एनाफिलिस मच्छर से होता है, और जो डेंगू होता है वो किससे होता है? वह एडिस मच्छर से होता है। इस बात को आप सारे याद रखिएगा। बढ़िया है, शानदार है, धुआंधार है। मा, मानव ह्यूमन कह रहा है, सर देखो सिलिकोसिस एक है सर, देखो जो सिलिकोसिस है वो क्या है सर? सर देखो जो सिलिकोसिस है ये किडनी संबंधी रोग है, लिवर संबंधी रोग है, डिसऑर्गेनाइज्ड नर्व है या लंग डिजीज है। सर देखो जो सिलिकोसिस है, सिलिकोसिस कैसे होता है सर? तो सिलिकोसिस याद रखोगे सर, देखो जब भी आप मेट्रो सिटीज में रह रहे हो, मेट्रो सिटीज या मुंबई रह रहे हो, दिल्ली रह रहे हो, गुड़गांव रह रहे हो, कलकत्ता रह रहे हो, मेट्रो सिटीज में रह रहे हो, तो वहाँ बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, क्योंकि मेट्रोपॉलिटन में यही होता है कि वहाँ बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होगा और पॉल्यूशन होने की वजह से याद रखोगे कि सिलिका की मात्रा बढ़ेगी, जो कि सर क्या सांस लेने में दिक्कत करेगा। और याद रखोगे यह क्या है सर, यह एक प्रकार का लंग डिजीज है, इट इज अ फेफड़े संबंधी रोग। इस बात को आप सारे याद रखोगे। ये क्या है सर, यह फेफड़े से संबंधित रोग है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Which of the following is sir क्या बताइए सर कि कौन सा एक सर क्या सही सुमेलित नहीं है। सर देखो क्या कह रहा है, सही सुमेलित नहीं है। अनुवांशिक रोग ट्यूबरक्लोसिस, पमा रोग चिंचड़ी, मानसिक रोग मनोविदलता या स्वप्रतिरक्षी रोग सर क्या संधिवात संधिशोथ, मतलब आर्थराइटिस सर क्या ऑटो ऑटो इम्यून डिजीज, बिल्कुल सही बात है सर। को यहाँ पे एक सवाल सर क्या एक ऑप्शन है जो कि बहुत अच्छा बन रहा है सर, अनुवांशिक रोग क्षय रोग नहीं है। क्षय रोग किससे होता है, हम सभी ने पढ़ा है, क्षय रोग बैक्टीरिया से होता है। तो बाकी अगर ऑप्शंस टफ भी हैं, बाकी अगर सर क्या ऑप्शन टफ भी हैं, तो आप सर क्या मिला के कर लोगे। दैट इज द अनुवांशिक रोग, ऑप्शन नंबर बी। बिल्कुल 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 बिल्कुल। बाकी ऑप्शंस टफ भी हैं, फिर भी सर क्या आप लंका लगा दोगे इस सवाल की, मुझे पता है सर। फिर से रा, रा, रा आ गया, मतलब क्या ही है इसका। नेक्स्ट आ जाओ कि डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है। सर को कोई व्यक्ति है जो डेंगू बुखार से पीड़ित है, कोई व्यक्ति है सर जो किससे पीड़ित है, डेंगू बुखार से पीड़ित है, तो उसके शरीर के अंदर किसकी कमी हो जाती है। सर को जो डेंगू बुखार का पीड़ित है सर, तो बताओ उसकी किसकी कमी हो जाती है डेंगू में? हाँ बताओ सर। सर क्या सिंपल सिंपल सी बात है, डेंगू में सर क्या प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, याद रखोगे सर क्या डेंगू में सर ब्लड की कमी हो जाती है। और हमारे शरीर में प्लेटलेट्स की कितनी मात्रा होनी चाहिए, तो यह डेढ़ लाख से, डेंगू के बारे में बहुत कुछ बता सकता हूँ, डेढ़ लाख से चार लाख हमारे शरीर में सर याद रखोगे कि प्लेटलेट्स की मात्रा होनी चाहिए, है ना। तो याद रखोगे डेंगू बुखार में मानव शरीर में सर क्या किसकी कमी से होता है, प्लेटलेट्स। और डेंगू का मच्छर दिन में काटता है, रात में नहीं काटता, याद रखोगे, ठीक है सर। क्या वो डायनरल एनिमल है, वो सर क्या वो निशाचर नहीं होता। मनुष्य के सभी मनुष्य के अंगों में कौन सा एक हानिकारक विकिरण से सर्वाधिक सुप्रभाव है? ये सर कि हानिकारक विकिरण से सबसे ज्यादा कौन इफेक्टेड होगा बताइए सर, है ना। इसे हड्डी तोड़ बुखार कहते हैं, कमर तोड़ नहीं दोस्त, हड्डी तोड़ बुखार, है ना। बढ़िया सर जी बताएंगे इसका आंसर बिल्कुल। सर देखो क्या कह रहा है कि मनुष्य के अंगों में से कौन सा एक हानिकारक विकिरण से सुप्रभाव है, मतलब अगर एक सर का हार्मफुल रेडिएशन हो रहा है तो हार्मफुल रेडिएशन से कौन सा सर याद रखोगे सर क्या, हाँ एक्सपीरियंस है, रिसेंट एक्सपीरियंस है, है ना, याद रखोगे सर विकिरण से कौन सा अंग आ, सर क्या इफेक्टेड होता है, जो कि आंखें। तभी तो कहते हैं सर क्या कि देखो आप क्या कि आ, जो कहते हैं क्या लूनर एक्लिप्स, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण आप सर क्या नंगी आंखों से नहीं देख सकते, that is the eye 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 eye, याद रखोगे। पीला बुखार निम्नलिखित के द्वारा फैलता है, yellow fever is caused by, sir देखो जो पीला बुखार है किससे होता है, वही sir the yellow fever is caused by वायु, घरेलू मक्खी, जल या उपयुक्त में से कोई नहीं। The yellow fever, yellow fever किससे होता है बताओ सर, येलो फीवर किससे होता है, बहुत ही शानदार। The yellow fever is caused by, बताइए सर, सर क्या yellow fever is caused by, तो याद रखोगे येलो फीवर याद रखोगे इनमें से किसी के द्वारा नहीं फैलता, none of the above. Sir ये याद रखोगे ये मॉस्क्यूटो से फैलता है, या मॉस्क्यूटो से फैलता है याद रखोगे, या मच्छर से फैलता है। सर क्या जो आपका येलो फीवर है जो वायरस से होने वाला रोग है। माइस एमडी सिप्रा का वाई याद करना, माइस एमडी सिप्रा का वाई याद करना, और वाई से था येलो फीवर जिसे पीत ज्वर कहते हैं, जो मच्छर के काटने से होता है, और ये सर क्या नन ऑफ these हो जाएगा, याद रखोगे, नन ऑफ these हो जाएगा, याद रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है, the polio virus enters the body through, बताइए सर, बताइए सर, बहुत ही शानदार कि पोलियो का वायरस मानव शरीर में कैसे फैलेगा, मच्छर के काटने से, दूषित भोजन और जल से, कुकुर के काटने से, या सर क्या है धूक, या सर थूक से। बताइए सर कि पोलियो का वायरस शरीर में कैसे फैलता है, मच्छर के काटने से, दूषित भोजन तथा सर जल से, सर थूकने से या कुकुर के काटने से, याद रखोगे तो पोलियो का वायरस जिसे कहते हैं द पोलियोमाइलाइटिस वायरस, यह सर याद रखोगे यह थूक से फैलता है। और याद रखोगे सर देखो जो पोलियो है ना सर, देखो जो पोलियो है, पोलियो याद रखोगे यह वायरस से होने वाला रोग है। इसकी ड्रॉप एल्बर्ट सेबिन ने खोजी, तो इसका इंजेक्शन किसने खोजा, जॉन सॉल्क ने खोजा, याद रखोगे। So the answer will be by spit, याद रखोगे। सर निम्नलिखित रोगों में से एक जो पानी के प्रदूषण की वजह से नहीं होता है, कि पानी के प्रदूषण से कौन सा रोग नहीं होगा? सर हैजा नहीं होगा, सर पीलिया नहीं होगा, सर टाइफाइड नहीं होगा, या हेपेटाइटिस नहीं होगा। ऐसा कौन सा रोग है जो पानी के प्रदूषण से नहीं होगा? बताइए सर कि ऐसा कौन सा रोग है जो पानी के प्रदूषण से बिल्कुल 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 नहीं होगा, बताओ सर। तो याद रखोगे कि पानी के प्रदूषण से कौन सा रोग है जो नहीं होगा, तो याद रखोगे सर देखो जो हेपेटाइटिस है ये क्या सर, ये वायरस से होता है और ये बहुत ज्यादा ठंड देकर होता है, याद रखोगे। टाइफाइड दूषित जल और दूषित भोजन, साल्मोनेला टाइफी, पीलिया आपके लिवर को खराब करता है और लिवर, लिवर भी सर क्या दूषित पानी से होगा। <coughs> हैजा, कॉलरा ये भी हो जाएगा हेपेटाइटिस नहीं होगा। नेक्स्ट आ जाओ, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जो जिन्होंने यह खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। बताइए सर कि वह कौन से ऐसे साहब थे जिन्होंने यह बताया था कि मलेरिया सर क्या प्लाज्मोडियम नाम के परजीवी से होता है। याद रखोगे। Please explain rest option also. दोस्त अभी रेस्ट ऑप्शन को एक्सप्लेन करने का अभी टाइम नहीं है सर, थोड़ा सा हम सर क्या अभी क्वेश्चंस को ज्यादा कर रहे हैं। देखो रेस्ट ऑप्शन एक्सप्लेन करने को तो मैं तो कर दूं कि एक क्वेश्चन सर क्या तीन मिनट में हो, लेकिन अब आपको जितने ज्यादा क्वेश्चन आप गो थ्रू हो सकते हो उतना ज्यादा अच्छा होगा, क्योंकि अब एग्जाम आपका पंद्रह दिन है, तब सोए हुए थे आप जब मैं एक एक ऑप्शन को सर क्या पूरा समझो ना, अब तुम कह रहे हो तो दो चार क्वेश्चन कर ही देंगे। इसे इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा सर क्या, देखो जो डॉक्टर रोनाल्ड रॉस, रोनाल्ड रॉस थे, इन्होंने प्लाज्मोडियम की खोज की थी। ग्रेगर जॉन मेंडल ने क्या किया था, अनुवांशिकता के बारे में बताया था। हैकल ने क्या किया सर, तो हैकल ने थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन किया था। और डार्विन ने सर क्या एवोल्यूशन के बारे में बतलाया था, इनकी पुस्तक थी the origin of species. Polio किसके कारण है सर, पोलियो का कारण क्या है बताइए सर, बताइए सर कि पोलियो का कारण क्या हो जाएगा, जीवाणु हो जाएगा, विषाणु हो जाएगा, कीट हो जाएगा या कवक हो जाएगा। तेरे को जीवाणु, विषाणु, कवक या कीट। सर जीवाणु की ट्रिक पता है, पंडित का टीका न्यू है। विषाणु का माई सीएमडी सिपरा पता है सर। कवक का पता है सर क्या कि गंजा दमाद खाए फ्रूट, तो हो गया ना सर माई सीएमडी सिपरा। सर क्या सीएमडी सिपरा का पी वायरस, और कौन सा वायरस, पॉलीमेलाइटस वायरस। और याद रखोगे कि पोलियो की खोज सर देखो जो विषाणु की खोज किसने की थी, तो विषाणु की खोज इवानोवस्की ने की थी। किसके अंदर, तो तंबाकू की पत्तियों के अंदर, टोबैको लीव्स के अंदर, तंबाकू की पत्तियों के अंदर की थी। याद रखोगे, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। So the answer will be virus. एक बच्चा कह रहा है कि polio contaminated food and water से होता है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से केवल बैक्टीरियल डिजीज होंगी, याद रखोगे इस बात को। सर क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? प्रोटोजोआ सर, प्रोटोजोआ से कौन कौन सा रोग होता है? Which of the following disease is caused by protozoa. नाम बड़ा आसान है कि प्रोटोजोआ से कौन सा रोग होता है। ट्रिक आप सभी को पता है सर क्या कि पापा काम पे सोते हैं, पापा काम पे सोते हैं, पापा काम पे सोते हैं। पापा से क्या सर, पायरिया हो जाएगा, पापा से पायरिया मैं लिख देता हूं, ठीक है, आप भी अपनी कॉपी में नोट कर लो कहीं पे। पापा से क्या होगा, पायरिया हो जाएगा। सर का म से क्या हो जाएगा, म से मलेरिया हो जाएगा, मलेरिया, मलेरिया हो जाएगा। का से काला आजार हो जाएगा, काला जार हो जाएगा। सर पे से क्या होगा, पेचिस होगा, पेचिस होगा। और सोते हैं से क्या होगा, सोते हैं से सोने की बीमारी हो जाएगा, सोने की बीमारी हो जाएगा, याद रखोगे। तो क्या कहता है दोस्त, प्रोटोजोआ से मलेरिया नामक रोग होगा।
जो याद रखोगे मच्छर के काटने से और प्लाज्मोडियम नाम का परजीवी इसको लेके आता है, याद रखोगे। पायरिया एंटाअमीबा हिस्टोलिटी एंटाअमीबा जिंजिबिलिस से होगा। सर कालाजार लिस्मैनिया डोनावानी से होगा। पेचिस एंटाअमीबा हिस्टो एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका से हो जाएगा। और सोने की बीमारी ट्रिप्नोसोमा गैबियन से हो जाएगा, याद रखोगे। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खनिज आवश्यक है? बताइए सर कि हमारी बॉडी के अंदर वह कौन सा ऐसा खनिज है जो याद रखोगे जो हृदय की धड़कन को कंट्रोल करना। बताइए सर, हृदय की धड़कन को कंट्रोल करने के लिए हमारे शरीर के अंदर कौन सा सर क्या कौन सा खनिज आवश्यक है? सोडियम है, पोटेशियम है, गंधक है या लोहा है? सिंपल सिंपल सी बात सर देखो याद रखोगे कि हृदय की धड़कन को कंट्रोल करने के लिए सर को जो जो लोहा है यह ब्लड के लिए होगा। सल्फर सर क्या मांसपेशियों के लिए होगा। सोडियम किसके लिए होगा? हड्डियों के लिए। पोटेशियम किसके लिए होगा? हड्डियों के लिए हो जाएगा। So the answer will be sodium sodium sodium, जो हमारे बॉडी के अंदर सर क्या इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो इंपल्स लेके आते हैं। सर क्या आ, क्या कहते हैं उसको हिंदी में? सर क्या कहते हैं? चलो हिंदी में याद नहीं आ रहा सर क्या इलेक्ट्रो मतलब विद्युत आवेग, विद्युत रासायनिक आवेग को लेके आते हैं जो सोडियम होते हैं वो हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य के शरीर का सीधा प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? हेपेटाइटिस से हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ सर कि हेपेटाइटिस से हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, बताइए सर। बढ़िया बढ़िया सर को जो हेपेटाइटिस है, हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो याद रखोगे लिवर। जो लिवर है वो प्रभावित होता है सर किसमें? हेपेटाइटिस रोग में, याद रखोगे इस बात को सारे के सारे, वायरस से होता है। यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है तो उसे क्या कहते हैं? एक ऐसा रोग जो मानव को इफेक्ट कर रहा है, किसको? मानव को इफेक्ट कर रहा है, और वो कहाँ फैला है? वो विश्व में फैला है, विश्व में, तो उसे क्या कहा जाएगा? पैंडेमिक कहा जाएगा, एपिडेमिक कहा जाएगा, एंडेमिक कहा जाएगा या एपिजोटिक कहा जाएगा? बताइए सर उसे क्या कहा जाएगा, बताइए सर। बढ़िया, सोडियम था, सोडियम था। नीतू सिंह सिंपल कल, बिल्कुल हाँ, thank you Sandeep, thank you. याद रखो सर यदि कोई मानवीय रोग वृद्धि विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है उसे क्या कहते हैं दोस्त? उसे पैंडेमिक कहते हैं, पैंडेमिक। एपिडेमिक क्या होता है सर? देखो जब आपके सर क्या, देखो जो आपका मोहल्ला है, आपका गांव है, आपके गांव में कोई महामारी फैली है, आपके जिले में कोई महामारी फैली है, तो वो क्या कहा जाएगा? वो एपिडेमिक। आपके कस्बे में एंडेमिक हो जाएगा, जिले में एपिडेमिक हो जाएगा, और पूरे सर क्या वर्ल्ड के लेवल पे वो पैंडेमिक कहा जाएगा, क्योंकि आपने देखा जो कोरोना था वो एक पैंडेमिक रोग था, याद रखोगे। ब्रेन की बीमारी को किससे पहचानेंगे? EEG, E E E C, E K G या ई एस जी। सर को ब्रेन, ब्रेन सर किससे पहचानेंगे? ई सी जी से या ई ई जी से? सर सिंपल है, बताओ सर कि ब्रेन, दिमाग की बीमारी को किससे पहचानोगे? बड़ा सिंपल सिंपल सवाल है सर को जो ब्रेन की बीमारी को पहचानते हैं ई ई जी से।
ईईजी क्या होता है? इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ, याद रखोगे इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ होता है जो आपके ब्रेन में होता है डाइएनसेफेलॉन। तो डाइएनसेफेलॉन पे ही सर क्या एन्सेफेलोग्राफी होता है, जिसे ईईजी कहा जाएगा, याद रखोगे इस बात को सारे के सारे। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ होता है, याद रखिएगा। ब्रेन की बीमारी को ईईजी से पहचानते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेल है? सर मोतियाबिंद किससे होता है? मोतियाबिंद किससे होता है? बड़ा आसान है सर, मोतियाबिंद सर क्या, सर हम इसको मिला भी सकते हैं चारों ओर, है ना, चारों मिल भी जाएंगे। देखो ना कैसे कि मोतियाबिंद आंखों से होता है, तो पहला गलत हो गया। निमोनिया किससे होता है सर? निमोनिया फेफड़े में होता है, ये भी गलत हो गया। सर पीलिया, सर टाइफाइड किसमें होता है? आंतों में होता है। सर कौन सही है? सर ऑप्शन नंबर बी सही है, याद रखोगे, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। हम इसको मिलान भी कर सकते थे, इतना आसान था ये। तो पीलिया सर क्या, तो याद रखोगे पीलिया आपके शरीर में बिलरुबिन के बढ़ने से, किसके बढ़ने से याद रखोगे कि आपकी बॉडी के अंदर बिलरुबिन की मात्रा बढ़ने से पीलिया नामक रोग होता है, याद रखोगे। कौन सा रोग होता है? पीलिया नामक रोग होता है, याद रखोगे। मोतियाबिंद आंत में नहीं आंख में होता है नीतू, नीतू आंख में होता है। कि निम्नलिखित द्वारा होने वाले बीमारियों के लिए सल्फा दवाई किसके लिए कारगर है? बताओ sir. Sulpha drugs, sulpha drugs कब लाई गई थी? बहुत अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा सवाल है। सल्फा ड्रग्स कब आई थी बताओ सर। सर देखो सल्फा ड्रग्स कैसे बनी है, तो मैं बस बस एक नाम लिखूंगा तुम क्वेश्चन सही कर दोगे। सल्फा ड्रग्स को ही क्या कहते हैं? तो इसी कहते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन। यही क्या है सर? यही है स्ट्रेप्टोमाइसिन जो डोमाग नाम के साहब ने बनाया था। सल्फा ड्रग किसने बनाया था? डोमाग ने बनाया था। किसने? डोमाग ने बनाया था, याद रखोगे, जो स्ट्रेप्टोमाइसिन थी। बताइए सर, बताइए, अब बता देंगे अब आप तुरंत इस, इसका आंसर। अब ये नाम लिखते ही 90% बच्चे कर देंगे जो सर क्या क्लास में डेली आते हैं, है ना। बढ़िया, अब 90% बच्चे इसको बना देंगे, ठीक है। My happiness, my son little Naitik, बिल्कुल। अब सारे बच्चे बना देंगे, है ना। अब देखो सर क्या, अब सारे बना देंगे, क्यों? क्योंकि स्ट्रेप्टोमाइसिन एक प्रकार का एंटीबायोटिक है और एंटीबायोटिक सर क्या जीवाणु के खिलाफ कार्य करता है। एंटीबायोटिक किसके खिलाफ कार्य करता है? जीवाणु के खिलाफ। तो सल्फा दवाइयों का प्रयोग किस रोग में करते थे? तो याद रखोगे एक रोग था जो प्लेग, प्लेग जो सर क्या याद रखोगे जो जीवाणु से होने वाला रोग था, उसके लिए सल्फा दवाइयों का प्रयोग करते थे, जो कि एक प्रकार का एपिडेमिक था, जो कि एक प्रकार की महामारी थी, याद रखिएगा सर क्या, तो प्लेग था, याद रखेंगे। और प्लेग सर क्या चूहों से फैलता था और चूहों पे मौजूद पिसुओं से फैलता था, याद रखोगे, ठीक है। डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किसमें सुरक्षा देगा? सर देखो डीपीटी एक ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन है। सर देखो जो डीपीटी है ये क्या है सर? यह एक ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन है और ये किसमें सुरक्षा देगा बताओ सर। बहुत ही बढ़िया। डीपीटी, डीपीटी क्या है सर? यह एक प्रकार का ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन है डीपीटी। और ये किसमें कार्य देगा सर? डी से क्या हो जाएगा? डिप्थीरिया, बिल्कुल सही। पी से पर्टुसिस जिसे काली खांसी या कुकुर खांसी कहते हैं, बिल्कुल सही। टी से टिटनेस, बिल्कुल सही। और ये सारे के सारे जीवाणु से होना रोग है।
जीवाणु से होने वाले रोग हैं, याद रखोगे। The DPT, diphtheria pertussis and tetanus. बहुत ही बढ़िया, सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। रामरतन, प्रतिभा, पूजा, बढ़िया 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 बढ़िया, अंजू, बढ़िया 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 बढ़िया, शानदार शानदार। नेक्स्ट आ जाओ, निम्नलिखित जोड़ों में से किसका सुमेल है? तो सर इसमें से कौन सा है जो सुमेल है? बताइए सर। मधुमेह क्या सर यकृत में होगा, कि निमोनिया फेफड़े में होगा, कि जॉन्डिस आंखों में हो जाएगा, कि मोतियाबिंद थायराइड में हो जाएगा? बताओ सर क्या हो जाएगा? सी हलवा है, अरे बिल्कुल हलवा है, सूजी का है कि आटा का है कि कट कि कट्टू का है कि बेसन का है, अब तुम ही जान लो। बताइए सर निम्नलिखित निम्नलिखित जोड़ों में से किसका सुमेल है? निमोनिया याद रखोगे फेफड़े को प्रभावित करता है, और निमोनिया किससे होता है? डिप्लोकोकस न्यूमेनी नाम का सर क्या बैक्टीरिया होगा, जिसे पीपीएलओ भी कहते हैं, जिसे पॉलीन्यूमेनो लाइक ऑर्गेनिज्म पीपीएलओ भी कहते हैं, याद रखोगे। जॉन्डिस कहाँ पे होगा? तो जॉन्डिस लीवर में होगा। कैटरेक्ट कहाँ पे होगा? तो ये आंखों में हो जाएगा। डायबिटीज कहाँ होगा? तो डायबिटीज हो जाएगा पैनक्रियाज में, याद रखोगे। मधुमेह अग्नाशय में होता है, याद रखोगे। So the answer will be option number A is the correct answer, A is the correct answer. गोल कृमि निमेटोड से होने वाला रोग है। सर को जो गोल कृमि निमेटोड, निमेटोड गोल कृमि एस्के हेलमिन्थीस पूछ रहा है। एस्के हेलमिन्थीस से कौन सा रोग होता है? एस्के हेलमिन्थीस के अंदर ही गोल कृमि आते हैं, उन्हें ही राउंड वॉर्म या निमेटोडा कहते हैं, जिसके अंदर क्या आएगा सर? तो अब नाम लूंगा सर तो आप इस आंसर को वहीं बनाओगे। नाम होता है एस्करिस, नाम होता है वुचेरिया बैनक्रॉफ्टी, और वुचेरिया बैनक्रॉफ्टी से फाइलेरिया नामक रोग होता है, और यह फाइलेरिया नामक रोग हाथी पांव रोग से जाना जाता है, याद रखोगे। इसे क्या कहा जाएगा? इसे हाथी पांव कहा जाएगा, हाथी पांव रोग याद रखोगे। जो फाइलेरिया है इस बात को आप सारे याद रखोगे, जो निमेटोड से हो जाएगा, याद रखिएगा। बहुत ही बढ़िया, शानदार शानदार शानदार। एथलीट फुट बीमारी होती है, बताओ सर एथलीट फुट किससे हो जाएगा? जीवाणु से, फंगस से, प्रोटोजोन से या निमेटोड से? बताओ कि किससे हो जाएगा आपका एथलीट फुट बीमारी। बिल्कुल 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 बढ़िया सवाल है और शानदार तरीके से आप जवाब भी दे रहे हैं। एथलीट फुट सर ट्रिक आएगी ना सर? सर एक एक ट्रिक लिखिएगा कॉपी में जहां बैठे हैं, लिखिएगा कि गंजा दामाद, गंजा दमाद, गंजा दमाद खाए फ्रूट, गंजा दमाद खाए फ्रूट, याद रखेंगे। गंजा से गंजापन, दमा से अस्थमा दमा, द से दाद लिखिएगा दाद, दाद, खा से खाज या खुजली, और ए फुट से एथलीट फुट, और एथलीट फुट कवक से होने वाला रोग है। ये ट्रिक लिख लीजिएगा कि गंजा दमाद खाए फ्रूट, यह क्या सर? यह कवक से होने वाले रोगों की ट्रिक है, याद रखेंगे। गंजा दमाद खाए फ्रूट। निम्नलिखित प्रति सूक्ष्म औषधियों में से कौन सा यक्ष्मा और कोढ़ दोनों के लिए उपयुक्त है? सर को क्या कह रहा है कि सर क्या, सर को यक्ष्मा टीबी किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है। कोढ़ किससे होता है? बैक्टीरिया से। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, माइकोबैक्टीरियम लेप्री हो गया सॉल्व। माइकोबैक्टीरियम दोनों में है, बैक्टीरिया है तो यहाँ पे एक एंटीबायोटिक पहचानो, इसमें से एक एंटीबायोटिक दवा का नाम पहचानो और सारे कर लोगे। एक एंटीबायोटिक दवा का नाम पहचानोगे और ये टफेस्ट सवाल आज का आप कर लोगे तो याद रखोगे कि एंटीबायोटिक एक स्ट्रेप्टोमाइसिन है, याद रखोगे, जिसे सबसे पहला बनाया गया सर क्या एंटीबायोटिक कौन सा था, तो सबसे पहले बनाया गया एंटीबायोटिक स्ट्रेप्टोमाइसिन था। इस बात को आप सारे याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, बच्चों में प्रोटीन की कमी के कारण जो रोग होता है वह कौन सा है? देखिए सर, बच्चों में प्रोटीन की कमी कारण जो रोग होता है वो कौन सा है? सर बच्चों में प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो दो रोग होते हैं प्रोटीन कमी से। सर सबसे पहली बात तो कुपोषण होता है, कुपोषण, और कुपोषण के दो नाम, एक क्वाशियरकर और एक मैरस्मस, एक क्वाशियरकर और एक marasmus. Beri beri vitamin B one, pellagra vitamin B three से होता है, रिकेट्स विटामिन डी से होता है, पेलाग्रा को फोर डी डिजीज भी कहते हैं। So the answer will be option number A is the correct here, correct हो जाएगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही। निम्नलिखित में से सेट में से सारी विषाणु जनित बीमारियां हैं, ऐसी कौन कौन सी बीमारियां हैं जो सभी की सभी सर क्या हैं तो वायरल डिजीज है। जरा मुझे बताओ सर कि ऐसे कौन से रोग हैं जो क्या हैं जो सारे के सारे वायरल हो जाएंगे? तपेदिक, हर्पीज या रैबीज, मम्स रैबीज या हर्पीज, या सर कैंसर, कैंसर तो होगा ही नहीं, छोटी माता कैंसर तो होगा ही नहीं सर, क्या मम्स रैबीज और हर्पीज या तपेदिक तो होगा ही नहीं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही बैठता है। ऑप्शन बी क्या होता है सर यहाँ पे बिल्कुल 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 सही बैठ जाता है, क्योंकि तपेदिक ट्यूबरक्लोसिस तो जीवाणु से होता है, पूछ विषाणु रहा है, कहाँ नशे में जी रहे हो, है ना। ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। एलर्जी के कारण कौन सी बीमारी होती है? एलर्जी के कारण कौन सी बीमारी होती है? सिंपल सिंपल है, एलर्जी के कारण याद रखिएगा अस्थमा नाम की बीमारी होती है, दमा नाम की बीमारी होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आ जाओ, पैथोजन जो सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायी है, सामान्य जुकाम को कौन करता है, वह पैथोजन कौन सा है? Rhino virus, leukaemia virus, orthomyxo या पोलियो। ऑर्थोमिक्सो डेंगू को करता है, डेंगू को, लेकिन सामान्य बुखार लेके आता है रीनो वायरस। रीनो और रिट्रो दो वायरस होते हैं, याद रखोगे, रीनो और रिट्रो दो वायरस होते हैं, और रीनो सामान्य जुकाम बुखार को होता है, लेकिन सर रिट्रो जो होता है बड़ा हरामी टाइप का वायरस होता है, ठीक ही नहीं होता है, याद रखोगे, तो रीनो वायरस याद रखोगे। निम्नलिखित में से कौन से रोग का कारण जीवाणु नहीं होता? इसमें कौन सा रोग है जो जीवाणुओं से नहीं होता? Is not caused by bacteria. Bacteria से कौन सा रोग नहीं होता दोस्त? तो देखो जो एड्स है, एड्स किससे होता है? तो एड्स वायरस से होता है, बैक्टीरिया से नहीं होता। ब्लू बेबी नामक रोग सर किस प्रदूषण से होता है? आज ही बताया है आपको कि ब्लू बेबी सिंड्रोम किससे होता है।
आज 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 ही बताया है कि ब्लू बेबी सिंड्रोम कैसे होता है। जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि ब्लू बेबी सिंड्रोम कैसे होता है। तो याद रखोगे कि ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है वह किससे होता है, तो वह नाइट्रेट की कमी से होता है। नाइट्रेट की कमी से सर क्या हो जाएगा, याद रखोगे ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाएगा, याद रखिएगा। और आर्सेनिक से होगा व्हाइट फुट, इससे क्या होगा, व्हाइट फुट हो जाएगा। व्हाइट फुट और ब्लैक फुट किससे होगा, तो यह आर्सेनिक से हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट आ जाओ, बहुचर्चित बबल बेबी रोग ऐसा इसलिए कहा जाता है क्यों? सर को एक रोग होता है जिसे कहते हैं बबल बेबी रोग। बबल बेबी रोग सर कैसे होता है, तो याद रखिएगा बबल बेबी रोग क्या होता है, तो सर देखो एक बेबी होगा उसको सर क्या एक बबल बायो बबल बनाया जाएगा और बायो बबल के अंदर वो बच्चा होगा। तो याद रखोगे रोगग्रस्त शिशु के उपचार जन्म रहित प्लास्टिक के बुलबुले में करते हैं। द बायो बबल याद रखोगे तो रोग ग्रसित शिशु का उपचार जन्म रहित प्लास्टिक के बुलबुले में किया जाता है, याद रखोगे। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग सही सुमेलित है? सर कौन सा सही सुमेलित है? डिप्थीरिया, न्यूमोनिया सर क्या है, सेक्स सेक्सलैंड और कुछ बिल्कुल गलत है भाई। एड्स, सिफिलिस और सुजाक जीवाणु बिल्कुल गलत है सर। एड्स, सिफिलिस और दत्रकोश सर क्या दत्रकोश और ये भी गलत है सर। तो सर एक ही आपका बना बचा और याद रखोगे सर क्या आंसर हो जाएगा, द पोलियो, याद रखोगे पोलियो, जापानी इंसेफ्लाइटिस और मस्तिष्कावरण शोध क्या है सर, तो विषाणु जनित रोग है। एक ही ऑप्शन यहाँ पे बचता है बिल्कुल सही होने के लिए। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी गलत है? देखिए सर निम्नलिखित में से वह कौन सी जोड़ी है जो बिल्कुल बिल्कुल गलत है? तो याद रखोगे पोलियो कभी बंदर से नहीं होगा, याद रखिएगा पोलियो कभी बंदर से नहीं होगा। नेक्स्ट आ जाओ, निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी के इलाज में सर क्या तो उपयोगी है? स्कर्वी किससे होता है? तो स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है। और याद रखोगे स्कर्वी विटामिन सी के इलाज के लिए सर किसका प्रयोग करते हैं, तो आंवला। आंवला क्या हो जाएगा, बिल्कुल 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 सही हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। बढ़िया बढ़िया। फायरमैन का रिजल्ट आ गया क्या? फायरमैन वाला रिजल्ट आ गया क्या दोस्तों? नेक्स्ट आ जाओ, अबिंदुकता एक बीमारी है सर। देखो जो एस्टिग्मेटिज्म है वो कैसा रोग है बताइए सर। अबिंदुकता एक बीमारी है, द एस्टिग्मेटिज्म, अबिंदुकता एक बीमारी है, बताओ सर कैसी बीमारी है? The astigmatism is a disease of ears, of the eyes, of the nose या ऑफ द नेक. तो याद रखोगे कि अबिंदुकता एक आंखों की बीमारी है, याद रखोगे यह किसकी बीमारी है, आंखों की बीमारी है, याद रखोगे, ठीक है। बिल्कुल पूनम प्रियदर्शनी बधाई हो आपको बिटिया, बधाई हो। मायोपिया किस अंग का दोष है? मायोपिया किस अंग का दोष है बताओ सर। मायोपिया किस अंग का दोष है जरा मुझे बताओ सर। को जो मायोपिया होता है यह हमारी आंखों का दोष है और इसे निकट दृष्टि दोष भी कहते हैं। आप सभी इस बात से बिल्कुल अवगत होंगे कि इसे सर क्या, इसे निकट दृष्टि दोष भी कहते हैं। थैलेसीमिया के रोगी में शरीर में निम्नलिखित के संश्लेषण की क्षमता नहीं रखता। कि देखो जो थैलेसीमिया का रोगी होता है वो शरीर में क्या नहीं बना पाता। देखो दोस्त, जो थैलेसीमिया का रोगी होता है या मानव शरीर में हीमोग्लोबिन की फॉर्मेशन नहीं कर पाता, याद रखोगे जो थैलेसीमिया का रोगी होगा वो क्या नहीं कर पाएगा, तो वो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा, याद रखोगे इस बात को सारे के सारे। बहुत ही शानदार शानदार। देखो कि बीसीजी का टीका किसमें लगता है, बताओ सर। देखो जो बीसीजी है तो बीसीजी का टीका किसमें लगता है, बताओ सर कि बीसीजी का टीका किसमें लगता है, कि जन्म के एक सप्ताह के अंदर लगने वाला टीका होता है बीसीजी का टीका। और बीसीजी का टीका याद रखोगे कि टीबी में लगेगा, किसमें लगेगा, तो ट्यूबरकुलोसिस नाम की बीमारी है उसमें लग जाएगा बीसीजी का टीका, याद रखिएगा। कि सुअरों से मानव रिहायशी क्षेत्र को दूर रखा जाता है किसके उन्मूलन से, बताइए सर कि किसके उन्मूलन से। सुअर, जो सुअर होते हैं तो सुअरों के अंदर सर क्या टेप वॉर्म होगा, और टेप वॉर्म लेके आता है द जापानी इंसेफ्लाइटिस, द जापानी इंसेफ्लाइटिस को लेके आएगा, याद रखेंगे इस बात को सारे के सारे। क्या लेके आएगा दोस्तों, यह जापानी इंसेफ्लाइटिस को लेके आएगा, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, टीवी नहीं होता, ये टेलीविजन है, ये ट्यूबरकुलोसिस है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वैक्सीनेशन द्वारा कंट्रोल नहीं हो सकता? वह कौन सा ऐसा रोग है जिसे वैक्सीनेशन से ठीक नहीं कर सकते? बताओ सर, ऐसा कौन सा रोग है जिसे वैक्सीनेशन से कंट्रोल या ठीक नहीं कर सकते? जरा मुझे बताओ दोस्त कि वैक्सीनेशन से या सर क्या, या याद रखोगे वैक्सीनेशन से कंट्रोल ना होने वाला रोग कौन सा है? एक बार सारे मिलकर सेशन को लाइक कर देना दोस्त, सारे लाइक कर दोगे। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वैक्सीनेशन द्वारा ठीक नहीं हो सकता? तो याद रखोगे मधुमेह। मधुमेह के लिए सर क्या इंसुलिन लेना पड़ता है, भले वो इंजेक्शन के थ्रू लिया जाएगा, लेकिन इंसुलिन क्या सर एक इंजेक्शन नहीं है, याद रखोगे। द ऑप्शन नंबर बी याद रखोगे, ठीक है। और पोलियो की ड्रॉप और टीका दोनों है, याद रखोगे, पोलियो की ड्रॉप और टीका दोनों है। एड्स विषाणु में क्या होता है? एड्स विषाणु में क्या हो जाएगा बताओ सर कि देखो जो एड्स का विषाणु होता है उसके अंदर क्या होगा? तो देखो जो एड्स का विषाणु है उसके अंदर आरएनए पाया जाएगा और प्रोटीन पाया जाएगा। इस बात को आप सारे याद रखोगे कि आरएनए और प्रोटीन पाया जाएगा सर किसमें, तो याद रखोगे सर क्या, एड्स के विषाणु में याद रखिएगा। एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु का उदाहरण क्या है? सही सर कि एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु का उदाहरण क्या है? बताएं दोस्त कि एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु का उदाहरण क्या है, जरा मुझे बताओ सर। देखो जो एड्स है, एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु का उदाहरण याद रखिएगा सर कौन सा है, वो है रिट्रोवायरस, याद रखोगे सर कौन सा रिट्रोवायरस, जिसकी सर क्या, जिसकी स्ट्रेन हमेशा चेंज होती रहती है, हमेशा बदलती रहती है, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? किसने खोजा था इंसुलिन को बताओ सर, किसने खोजा था इंसुलिन को, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि इंसुलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी, जरा मुझे बताओ सर। एक बार को शेयर कर दो, है ना। आज बहुत कम बच्चों, क्या क्या ही बात है आज, मतलब ठंडा पड़ गया जो तुम लोगों को लग रहा है पढ़ाई में।
मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किया गया था। याद रखोगे द एफ जी बैंटिंग ने। सर याद रखोगे बैंटिंग और Best, the Banting and the Best नाम के साहब थे और उनके द्वारा सर क्या मधुमेह के उपचार के लिए इंसुलिन की खोज की गई थी। इंसुलिन डहेलिया की गांठों से मिलता है और मानव शरीर के अंदर यह किससे मिलता है? तो मानव शरीर के अंदर याद रखोगे यह किससे मिलेगा? तो मानव शरीर के अंदर यह पैनक्रियाज से, अग्नाशय से मिलेगा। नेक्स्ट आ जाओ, निम्नलिखित में से ब्रॉड स्पेक्ट्रम औषधि कौन सी है? तो सर कि इसमें से ब्रॉड स्पेक्ट्रम औषधि कौन सी है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ दोस्त कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम औषधि कौन सी है। तो याद रखोगे कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम औषधि याद रखोगे कि पैरासीटामोल नाम की दवाई होगी, जो कि एक प्रकार की ब्रॉड स्पेक्ट्रम औषधि हो जाएगी, याद रखोगे, है ना। बहुत ही शानदार। बिहार में ठंडा बढ़ गया है, तो ठंडा का पढ़ाई से क्या मतलब है बताओ कि ठंडा का पढ़ाई से क्या मतलब है बताओ। सर देखो ये रोग क्या है? निद्रा रोग। सर क्या निद्रा रोग किससे होता है बताओ sir? The sleeping disorder, the sleeping disorder, sleeping disorder किससे होता है बताओ सर कि स्लीपिंग डिसऑर्डर किससे होता है बताओ। अनिद्रा रोग, अनिद्रा रोग किससे होता है बताओ, बढ़िया बताओ, बढ़िया <clears throat> सिंपल बेटा, बहुत ही बढ़िया। सर देखो जो अनिद्रा रोग किससे होगा? तो अनिद्रा रोग याद रखोगे ट्रिप्नोसोमा नाम का एक एक कोशिकीय जीव है। ये कैसा जीव है? यह है परजीवी, यह परजीवी है जिसका फुल फॉर्म होता है ट्रिप्नोसोमा गैबियंस, जिससे सोने की बीमारी होगी। जिससे क्या होगा? जिससे सोने की बीमारी देखी जाएगी। याद रखोगे क्या देखा जाएगा महाराज? तो सोने की बीमारी देखी जाएगी। निम्नलिखित में से किस रोग को एंटीबायोटिक द्वारा ठीक नहीं कर सकते? कि एंटीबायोटिक से कौन सा वो रोग है जो ठीक नहीं होगा? एंटीबायोटिक से कौन सा वो रोग है जो ठीक नहीं होगा? जरा मुझे बताओ दोस्त कि एंटीबायोटिक से कौन सा रोग ठीक नहीं हो सकता है? तो याद रखोगे कि एंटीबायोटिक से सर टिटनेस होगा, हैजा होगा, कोढ़ होगा, लेकिन खसरा नहीं होगा, क्योंकि खसरा वायरस से होता है और एंटीबायोटिक जीवाणु से होने वाले रोगों के खिलाफ दी जाती है। याद रखोगे, बहुत ही बढ़िया, शानदार शानदार शानदार। खसरा की बीमारी किससे होती है? मीजल्स किससे होता है जरा मुझे बताओ। खसरा की बीमारी किससे होती है? सर देखो जो खसरा है, खसरा की बीमारी याद रखोगे, देखो जो खसरा की बीमारी है यह वायरस से होती है। और कौन सा वायरस याद रखो, देखो जो मीजल्स है यह एम एम आर, मीजल मम्स और रुबेला, मीजल्स मम्स और रुबेला नाम का वायरस होता है जिसके लिए एम एम आर का इंजेक्शन लगता है। और यह वायरस से होने वाला रोग है रुबेला वायरस, रुबेला वायरस इसको लेके आएगा, याद रखोगे। दंत क्षय का कारण क्या है बताओ सर कि दंत क्षय का कारण, the cause of tooth decay, कि दंत क्षय का कारण क्या हो जाएगा? देखो दोस्त जो दंत क्षय है दंत क्षय का कारण क्या हो जाएगा? जरा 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 मुझे बताओ दोस्त कि देखो जो दंत क्षय है कि दंत क्षय का कारण किस वजह से होता है, जरा मुझे बताओ। देखो जो दंत क्षय होता है, टूथ डिके होता है, दूषित पानी से हो जाएगा। दूषित पानी कैसा सर? तो फ्लोरीन युक्त पानी, ऐसा पानी जिसके अंदर फ्लोरीन की सर क्या कमी हो जाएगी, सर क्या दांत गिर जाते हैं, याद रखोगे इस बात को सारे के सारे। नेक्स्ट आ जाओ कि मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखेंगे, कि मलेरिया परजीवी और अमीबा को किस श्रेणी में रखेंगे? प्रोटोजोआ, सिलेंट्रेटा, पोरीफेरा या एनेलिडा? बताओ सर किसमें रखा जाएगा? सर को मलेरिया परजीवी और अमीबा को याद रखिएगा कि प्रोटोजोआ की श्रेणी में, किस श्रेणी में रखा जाएगा? तो यह प्रोटोजोआ की श्रेणी में रखा जाएगा, याद रखोगे। अमीबा में कूटपाद महत्वपूर्ण है। इन अमीबा बताओ सर द स्यूडोपोड, देखो जो स्यूडोपोड होते हैं, जो उसके फॉल्स फीट होते हैं, तो अमीबा के अंदर जो उसके फॉल्स फीट होंगे यह किस लिए जरूरी होंगे? तो याद रखोगे चलने के लिए जरूरी होते हैं, याद रखोगे। जो फॉल्स फीट होते हैं यह हमेशा हमेशा चलने के काम में आएंगे, याद रखोगे, इन्हें स्यूडोपोडिया कहते हैं। जापान में उपहार के तौर पर क्या देते हैं? जापान में उपहार के तौर पर क्या दिया जाएगा? जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ सर कि जापान में उपहार के तौर पर क्या दिया जाएगा? जरा मुझे बताओ दोस्त कि क्या दिया जाएगा जापान में उपहार के तौर पर। देखो भाई क्या आपके भी आदर्श सर अभी देखो लाइव हैं, है ना, आदर्श सर ने वीडियो कॉल की है क्लास में, देखो सारे, है ना, सारे बच्चे हाई कह दो सर को एक बार तो। <laughs> बढ़िया, देखो सर आपके आते ही 200 बच्चे लाइव हो गए, देख लो सर, मतलब दूर नहीं रह पा रहे हैं। चलो सर क्लास की बात करता हूं मैं आपको। चलिए याद रखो सर क्या हो जाएगा सर, हो जाएगा यूप्लेक्टेला। सर देखो जापान में उपहार के रूप में यूप्लेक्टेला दिया जाता है, याद रखोगे, यूप्लेक्टेला नाम की दवाई दी जाती है, याद रखोगे, है ना। बहुत ही शानदार, सारे हेलो नहीं किया तुम लोगों ने, चलो आ जाओ, आ जाओ सर। देखो सर क्या यहाँ पे सर क्या सेशन को एंड करने का टाइम है, क्योंकि सर देखो जो अभी तो है समय यार, समय तो है। न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी कौन सा, बताओ सर। सर देखो टाइम है थोड़ा सा है, है ना, दो मिनट है, दो मिनट सर का निपटा देंगे कि उड्डयन में पाया जाने वाला, सर देखो न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी कौन सा है? तो न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी कौन सा है सर, याद रखोगे। तो न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी कीवी है, याद रखोगे, कीवी हो जाएगा, याद रखोगे। सर सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी जो सबसे तेजी से दौड़ सकता है, सर सबसे तेजी से दौड़ने वाला पक्षी जो सबसे बड़ा है, तो याद रखोगे सर क्या वो कौन सा है? तो वह ऑस्ट्रिच है, याद रखोगे। ऑस्ट्रिच सबसे तेजी से क्या सर दौड़ सकता है लेकिन उड़ नहीं सकता, इस बात को आप सारे याद रखोगे, है ना। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या कहता है, वह एकमात्र पक्षी जो पीछे की ओर उड़ता है।
वह एकमात्र पक्षी जो पीछे की ओर उड़ता है वो कौन सा है? वो गुंजन पक्षी है, हमिंग बर्ड है, और ये सबसे छोटी चिड़िया होती है, याद रखोगे, ये सबसे छोटी चिड़िया होती है। स्तनधारी वर्ग का विशिष्ट लक्षण क्या है? The distinctive feature of the mammalian class. स्तनधारी वर्ग का सर देखो कि उसके अंदर सर क्या होता है सर, उस, उसके अंदर स्तन ग्रंथियां, चार कोष्ठीय हृदय, स्वेद ग्रंथियां। All of the above is the correct answer, all of the above is the correct answer हो जाएगा, बिल्कुल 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 करेक्ट हो जाएगा। लाइक करते रहो सारे सर, लाइक करते रहो, देखो लाइक बहुत कम है। डॉल्फिन कहाँ आएंगे? Dolphin are classified in, sir को जो डॉल्फिन होंगे किसके अंदर आएंगे? तो डॉल्फिन याद रखोगे यह आपके सर क्या, तो देखो जो डॉल्फिन है, डॉल्फिन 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 जो है वो मैमल्स के अंदर आ जाएंगे, याद रखोगे कि डॉल्फिन किसके अंदर आएंगे, मैमल्स के अंदर आ जाएंगे। और लाइक की संख्या सर क्या बढ़ती रहनी चाहिए, एक एक करके लाइक बढ़ता रहना चाहिए, लाइक रुकना नहीं चाहिए। नेक्स्ट आ जाओ, देखो नेक्स्ट क्या कहता है, स्तनियों के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? देखो जो मैमल्स होते हैं, मैमल्स के हार्ट में कितने चैम्बर होंगे? तो याद रखोगे कि मैमल्स के हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, याद रखोगे सर क्या, तो मैमल्स के हार्ट में चार चैम्बर पाए जाएंगे, इस बात को आप सारे याद रखोगे बहुत बढ़िया तरीके से। नेक्स्ट आ जाओ, होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो याद रखोगे जो होमोसेपियंस है वह मॉडर्न ह्यूमन है, उनका वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट आ जाओ, वेल के हृदय में सर कितने कक्ष होंगे? सर देखो वेल क्या है सर, मैमल्स है, और उसके हार्ट में सर कितने चार चैम्बर हो जाएंगे। नेक्स्ट आ जाओ कि अंधेरे में, ये होमवर्क है आप सभी के लिए कि देखो अंधेरे में जो चमगादड़ है वो क्या करता है, उड़ने में समर्थ है, क्यों बताओ सर, क्यों समर्थवान है? इसको सर क्या आपको होमवर्क के तौर पर करना है। और सर देखो आप सभी के लिए winter sale Bihar civil code दो सौ उनहत्तर रुपए की बैच है, विवेक के कूपन कोड लगा लोगे मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। बिहार एसएससी दरोगा सिविल कोड, आप इस बैच को सर क्या चार सौ उनचास रुपए में परचेस कर सकते हो, कूपन कोड विवेक के लगा लेना, मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा आप सभी को। और सर टेक्स्ट बुक सर क्या आपके लिए लाया है sir, crack Bihar government jobs with sir super teacher, जहां पे पंद्रह से अधिक वीडियो कोर्सेज हैं, साढ़े छह सौ से अधिक मॉक टेस्ट, दो सौ से अधिक स्टडी नोट्स और पंद्रह सौ से अधिक daily live classes by expert हैं, जहाँ पे Richa Sharma ma'am, Soni Vijay ma'am, Guru Rahman sir हैं। याद रखोगे सर क्या यह बैच आपको विवेक के कोड लगाते ही कितने रुपए की मिल जाएगी? तो रुपीज दो सौ उनहत्तर रुपए की ये बैच मिल जाएगी, याद रखोगे। तो सारे सर क्या सारे सेशन को लाइक कर दो एक बार, लाइक सर क्या फटाफट डेढ़ सौ करते हैं और क्लास को यहीं पर रोकते हैं। Till then God bless you, जय हिंद।